Hi, it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो आपके स्क्रीन पे एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है जो मैंने बहुत पहले पोस्ट किया था in the my 500 series question and इसको बहुत बार डिस्कस भी किया है। तो मैं चाहता हूं कि वीडियो को करो पॉज, इस क्वेश्चन को करो आप सॉल्व। I hope आपने वीडियो पॉज की होगी और इस बेसिक क्वेश्चन को कर लिया होगा सॉल्व। तो चलिए इसके क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को देखते हैं एंड इस पर अगर कोई भी क्वेश्चन इस टाइप का पूछा तो आप एग्जाम में तो सॉल्व कर सकते हो, इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। चलिए चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो बिफोर सॉल्यूशन मैं आपको बता दूं कि we have SSC mains का बैच आ चुका है, जिसमें आप पहले मैं बोलूंगा कि आप डाउनलोड कर दो आप क्या एजुकेशन ऐप एंड उसमें आप अवेल कर सकते हो मैथ्स का भी batch with the 40% discount, English का भी SSC मेंस का batch and the boot camp आपका बहुत जल्द अनाउंस होने वाला है एसएस CAT को लेके एंड बाकी these are the upcoming batches. चलिए हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं कि क्वेश्चन है क्या। सो क्वेश्चन क्या है, in triangle ABC point D is on AC such that angle ABC 120। अच्छा, एंगल बी 120 है तो ऐसा करो कि बी को ऊपर लेके आ जाओ, बाद में हम देखते हैं कि बाकी क्या होता है। So this one is B, this one is A, this one is C. ये हमारा ट्रायंगल है और ये जो टोटल एंगल है ये 120 डिग्री दिया हुआ है। अब आगे चलते हैं, क्वेश्चंस में बोला क्या है, such that CBD, CBD 30 degree दिया हुआ आपका, this angle is 30 degree, total 120 है तो आपका क्या है 90 डिग्री है। मैंने इस टाइप का क्वेश्चन अभी हाल में ही एक अपलोड किया था कि जब आपके बीच के एंगल सीवियंस को कट करते हैं तो क्या होता है। आप वीडियो को देख लीजिएगा बहुत अच्छी तरह से, आपको मिल जाएगा मेरे प्लेलिस्ट में। सो this one is D. तो हमने बोला क्या कि we have a सीवियंस जो एंगल को डिवाइड करती है। तो मैंने कहा था कि अगर आपको बीडी निकालना हो तो उसका एक फॉर्मूला है जिसका डायरेक्ट शॉर्टकट्स कम्युनिटी पोस्ट में भी है और टेलीग्राम पे भी अपलोड कर दिया गया है। बट यहां पे क्वेश्चन दूसरे हैं। एबीसी 120 है, टोटल एंगल 120 है, सीबीडी 30 है, तो ये मुझको पता है 90 है। एडी, एडी का मतलब ये जो है आपका एक्स दिया हुआ है, फाइन। डीसी आपका कितना दिया हुआ है, 4 दिया हुआ है। बीसी आपका कितना दिया हुआ है, बीसी आपका वाई दिया हुआ है एंड आपका एबी कितना दिया हुआ है, 10 यूनिट दिया है। तो हमें एक्स इंटू वाई को फाइंड आउट करना है। जब आपने फिगर बनाया तो आपको फिगर इस टाइप से दिखा है। चलिए हम इसमें बोलते हैं कि होता क्या है। So this one is a direct outcome जो आपको पता होना चाहिए किसी भी ट्रायंगल्स में। अगर आपके पास सीवीएन दिया हुआ है ए बी सी ए डी, जहां पे ये एंगल एक्स और इस एंगल वाई को दिया हुआ है, सी के फ्रंट में स्मॉल सी बोलते हैं, इस फ्रंट को स्मॉल बी बोलते हैं और ए के फ्रंट में स्मॉल ए साइड बोलते हैं। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट आउटकम है इसको लेके आपको ये आउटकम अब शायद पता हो जाएगी और इसका मैं आपको डेरिवेशन भी दे दूंगा। ये जो बीडी है ये क्या है, बीडी ये टच किससे हो रहा है, सी से, तो ये जाएगा C sine x is to. ये जो आपका डीसी है ये टच किससे हो रहा है, बी से, ये जाएगा बी साइन वाई। इसी रेशियो में आपका बीडी और डीसी डिवाइड होता है, because BD सी से टच हो रहा है, that is A B side, C sine x is to B sine Y का रेशियो होता है। अब आप बोलिएगा ये रेशियो आता कैसे है, चलिए मैं आपको प्रूफ करके बताता हूं कि रेशियो आता कैसे है। तो उसके लिए एक नया फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। उसमें हमें क्या करना है, We have ABC angle, say this one is A B C triangle in which we have AD line. ये क्या है? AD line. ये एंगल क्या है? X है। ये एंगल क्या है? Y है। इस एंगल को थीटा और इस एंगल को 180 माइनस थीटा मान लिया जाता है। C के फ्रंट में स्मॉल c है, B के फ्रंट में स्मॉल b साइड है। तो इस ट्रायंगल में अगर हम साइन रेशियो लगाते हैं, आइए साइन रेशियो लगता कैसे है? C upon sine theta, I hope यहां तक क्लियर है, C अपॉन साइन थीटा, और ये जो आपका क्या है BD अपॉन आपका C का मतलब साइन ए बी, इसको मैं ए बी ही लिख लूं, आप समझ जाइएगा, A B upon sine theta, B D upon sine x, यही दिखेगा हमारा। तो मैं यहां से अगर बी डी निकालूं, अगर मैं यहां से बी डी निकालूं तो बी डी क्या दिखेगा? बी डी दिखेगा ए बी, बी डी दिखेगा A B sine x upon sine theta. आपको दिखा बी डी का लेंथ जो हमने निकाला वो हमने क्या निकाला? B D length is the A B, A B side को हम स्मॉल सी बोलते हैं, इंटू साइन एक्स अपॉन क्या होगा? साइन थीटा। उसी तरह अगर हम इसमें निकाले, देखो यहां पे सी साइन एक्स है तो यहां पे आपके लिए क्या होगा? बी साइन वाई, और नीचे क्या होगा? साइन 180 माइनस थीटा। तो साइन 180 माइनस थीटा और साइन थीटा कैंसिल आउट होगा और हम रेशियो में निकालते तो रेशियो क्या होगा? C sine x B sine y, जो मैंने आपको पहले स्लाइड में बताया था, C sine x B sine y. अब इसी कॉन्सेप्ट पे आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन। तो मैं आपसे बोल सकता हूं कि अगर मुझको वो कॉन्सेप्ट पता है या आप साइन फॉर्मूला लगाना चाहते हो तो आपको पता है कि x अपॉन फोर इसका जो रेशियो होगा, x टच किससे हो रहा है? 10 से, और 10 का क्या है? साइन 90, यही है, that is x upon four, x touch हो रहा है 10 से, 10 साइन 90, y टच हो रहा है, सॉरी 4 टच हो रहा है y से विथ साइन 30। तो मैं अगर इसको x इंटू वाई निकालने को बोलूं तो देखिएगा 10 इंटू फोर, साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, ये हाफ होता है, तो x इंटू वाई जो आपका दिखेगा दिस वन इज 80, और यही हमारा आंसर है। So answer this question is 80 unit product है, तो आप स्क्वायर यूनिट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो देयर इज नो नीड कि हम बहुत ज्यादा इसमें डीप ये सब कॉन्सेप्ट लगाएं, बट फाइनली आप पहुंचोगे यहीं पे, इस क्वेश्चन के लिए आप फाइनली पहुंचोगे यहीं पे। आप डायरेक्ट इस क्वेश्चन में यहां पे भी साइन लगा सकते थे, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। So answer of this question is 80 unit. I hope आपने कुछ सीखा होगा, और इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपने फोल्डर में डाल दो, जो मैं हमेशा बताता हूं, एंड इस वीडियो को भी अपने प्लेलिस्ट में डाल लो, इंपॉर्टेंट कि आगे जब रिवाइज करना होगा तो हम कर लेंगे, और मैं रिवीजन तो आपको दे ही दूंगा। चलिए मिलते हैं अगले कॉन्सेप्ट वीडियो में बहुत जल्द। एंड मैं आपसे चाहता हूं कि ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें बहुत सारे नोटिफिकेशंस आएंगे, बहुत सारे अच्छे कोर्स आएंगे जो बेसिक कोर्स को भी कवर करेगा, एडवांस कोर्स को भी कवर करेगा, क्योंकि हमें देना अपना बेस्ट। अगर आप अपना बेस्ट देने लगो तो बेस्ट रिजल्ट तो मिलेगा ही मिलेगा। Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.